हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों यूपीएससी एनडीए की तरफ से एक नई वैकेंसी आई है। ऑनलाइन फॉर्म है दोस्तों 2021 की। आप लोग इस फॉर्म को जो है आवेदन करने के लिए अगर आप ट्वेल्थ पास हैं किसी भी सब्जेक्ट से तो आवेदन कर सकते हैं। आर्मी, एयरफोर्स और इंडियन नेवी, इन तमाम जो है तीनों जो है यहाँ पे वह कैडेट में आपको यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिलेगी। इसकी 400 यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है जो कि यूपीएससी एनडीए की तरफ से निकाली गई है। अप्लाई इसे करने से पहले कुछ ही बातों का आप लोग को ध्यान रखना होगा, जो कि मैं आपको वीडियो में आगे चल के इन तमाम चीज़ें जो है बताने वाले हैं। Selection process, syllabus, exam pattern और फीस के विषय में हम थोड़ी विस्तार से जानेंगे ताकि आपके मन में जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाए। कौन कौन से कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, इस फॉर्म को जो है वह भर सकते हैं, उसके बारे में भी बताएंगे दोस्तों। देखिए, ये वैकेंसी यूपीएससी की तरफ से कंडक्ट करवाई जाती है प्रत्येक वर्ष। एनडीए की ये वैकेंसी है। एनडीए के थ्रू ही जो है वह आर्मी, एयरफोर्स और नेवी में जो है यहाँ पे वह जो ऑफिसर रैंक के जो भी होते हैं वो ऑफिसर वहाँ पे जो है कंडक्ट होते हैं, वहाँ पे बनते हैं एनडीए के थ्रू। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब हम बात करेंगे आगे चल के इसकी जो है Official notification पे, जहाँ पे मैं आपको सभी जानकारी प्रॉपर देने वाला हूँ। तो दोस्तों, अगर आप पहली बार चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और आप अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर भी दीजिएगा। तो आगे बढ़ते हैं और जानते हैं डिटेल में।
अब दोस्तों आप सभी देख सकते हैं ये यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जो यूपीएससी के द्वारा कंडक्ट करवाई जाती है ये एग्ज़ाम। और यहाँ पे जो आपकी नोटिस जो है एग्जामिनेशन नोटिस नंबर यहाँ पे ten oblique two thousand twenty one N D A second की है। लास्ट डेट जो है यहाँ पे फॉर्म भरने के लिए वो आपको दिया गया है 29 जून 2021। Starting Date जो है इस फॉर्म को वो 9 जून 2021 से आप लोग आवेदन कर सकते हैं, यानी कि आज ही से ये जो है इसका लिंक एक्टिव हो चुका है और 29 जून तक आप इस फॉर्म को जो है भर सकते हैं। अब यहाँ पे इसकी जो है वेबसाइट आप देख सकते हैं, मैंने जो है डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वैसे आप इस वेबसाइट पे भी जो है चेक कर सकते हैं इसकी, और जहाँ से आप आवेदन भी करेंगे उसका भी डायरेक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप लोग ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बात करते हैं। सबसे पहले वैकेंसी के बारे में कि आप लोग आवेदन कैसे करिएगा। तो आपको जो है यहाँ पे क्या करना है कि ऑनलाइन जो है यहाँ पे आपको ये फॉर्म जो है भरना है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अब जो है यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं इसकी जो है वह लास्ट डेट, जैसे मैंने बताया ट्वेंटी नाइन्थ जो है जून टू थाउजेंड ट्वेंटी वन तक आप इस फॉर्म को जो है फिलअप कर सकते हैं शाम को छः बजे तक, ठीक है। वहीं पे अगर दोस्तों बात की जाए इसकी जो है वह पैटर्न की, तो सबसे पहले मैं बता दूं एग्ज़ाम पैटर्न जो हैगी वह पहले आपकी जो है वह रिटन एग्ज़ाम होगी, ठीक है, ऑब्जेक्टिव टाइप, और इसमें निगेटिव मार्क भी होने वाली है, ये चीज़ यहाँ पे कहा गया है, ठीक है। और यहाँ पे आप बात कर लेते हैं कौन सा पेन यूज करना है, तो ब्लैक बॉल पेन ही यूज़ करना है एग्ज़ाम में। उसके बाद जो है आपकी जैसे ही यहाँ पे एनडीए का एग्ज़ाम क्लियर होगा तो आपसे एसएसबी इंटरव्यू लिया जाएगा, जैसे ही आपका वो एसएसबी क्लियर होता है तो आपका यहाँ पे जो है मेडिकल ले आ जाएगा, मेडिकल के बाद आपकी मेरिट बनेगी। तो ये इसकी एग्ज़ाम पैटर्न है और सिलेक्शन पैटर्न भी आप लोग ये समझ सकते हैं। दोस्तों वहीं पे अगर बात कर ले पोस्ट के हिसाब से तो नेशनल एकेडमी में जो है डिफेंस में जो टोटल यहाँ पे आपका देख सकते हैं 370 पोस्ट है, जिसमें इंक्लूड है 208 पोस्ट आर्मी के लिए, 42 पोस्ट जो है वह नेवी के लिए और 120 जो है पोस्ट वह एयरफोर्स के लिए है। इसी में इंक्लूडिंग जो है ग्राउंड ड्यूटी वाले जो है वह कैंडिडेट भी इसमें शामिल होंगे, ठीक है। वहीं पे नेवल एकेडमी जो है टेन प्लस टू कैडेट की एंट्री के लिए यहाँ पे तीस पोस्ट इसके लिए है। तो टोटल आप अगर ऐड करते हैं सभी को, ठीक है, इन सभी को अगर आप जोड़ते हैं तो आपको चार सौ जो है फोर हंड्रेड जो है यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आती है जिस पे ये वैकेंसी आई हुई है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखिएगा। अब दोस्तों एग्जामिनेशन सेंटर की अगर बात की जाए तो यहाँ पे करीब जो है वह तीस ऐसे जगह है जहाँ पे आपकी ये जो है एग्जामिनेशन सेंटर बनेगी। आप लोग देख सकते हैं अगरतला, अहमदाबाद, ठीक है, इसी तरह से हर एक जगह पे है, जैसे कोलकाता हो गया, पटना हो गया, पणजी, एमपी, हर जगह, यूपी में भी है चार पांच जगह यहाँ पे जो है इसकी वह एनडीए का जो है वहाँ पे एग्ज़ाम का सेंटर बनेगा। तो आपको जो है एग्जामिनेशन सेंटर के लिए कोई जो है यहाँ पे डाउट नहीं होना चाहिए, आप लोग के जो है शहर में ही आपका एग्जामिनेशन सेंटर होगा। इस फॉर्म को केवल और केवल जो अनमैरिड मेल कैंडिडेट ही भर सकते हैं, ये भी चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। एज लिमिट की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों बताया गया है जो वह सेकेंड जनवरी 2003 से लेके और एक जनवरी 2006 के बीच में अगर आपका जन्म है, डेट ऑफ बर्थ है, तो आप आवेदन इस फॉर्म को कर सकते हैं, अनमैरिड मेल कैंडिडेट, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कहा गया पूरा जो दो जनवरी 2003 से लेकर एक जनवरी 2006 के बीच में अगर आपकी जन्म है तो आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर सकते हैं, अन्यथा आप इस फॉर्म के लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात की जाए दोस्तों तो फॉर आर्मी, ठीक है, wing of national defence academy, जो भी कैंडिडेट्स आर्मी वाले पोस्ट के लिए आवेदन करेंगे ऑफिसर के पोस्ट के लिए, तो उनको केवल यहाँ पे जो है ट्वेल्थ पास मांगी गई है, या इससे जो है इक्विवेलेंट कोई और डिग्री है तो भी आप आवेदन कर सकते हैं। अगर आपने ट्वेल्थ जो है किसी भी सब्जेक्ट से करा है, आर्ट, कॉमर्स, साइंस, तो आप इस फॉर्म को आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। वहीं पे दोस्तों कहा गया है सेकेंड में देख सकते हैं कि एयरफोर्स और नेवल विंग्स के लिए जो भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे, ठीक है, ऑफिसर के लिए, तो उनका जो है ट्वेल्थ होना आवश्यक है, लेकिन इसमें एक जो है कंडीशन रखा गया है with physics, chemistry and mathematics से ही आपका ये जो है ट्वेल्थ कंप्लीट होगा तो आप आवेदन कर सकते हैं, ये चीज़ ध्यान रख लीजिएगा, ठीक है। जो लोग ट्वेल्थ कर चुके हैं वो ही केवल आवेदन कर सकते हैं, ये भी चीज़ आप लोग ध्यान रख लीजिएगा। अगर आप जो है यहाँ पे एलेवेंथ में है तो आप आवेदन नहीं कर सकते हैं। वहीं पे दोस्तों अगर फ़ी की बात करें तो फ़ी जो है आपका एक सौ रुपया यानी कि वन हंड्रेड रुपीज़ रखी गई है, जो कि जनरल और ओबीसी वाले कैंडिडेट के लिए ही केवल है। अगर आप एस सी एस टी हैं तो आप इसके लिए जो है फ़ी पेमेंट नहीं करिएगा।
जो कैंडिडेट जनरल और ओबीसी हैं उनको यहाँ पे एक सौ रुपया फ़ी पेमेंट जो है लग रहा है। ये All India लेवल पे दोस्तों ये चीज़ ध्यान रखिएगा। इस जो है फ़ी को आप लोग जो है पेमेंट बाई कैश भी कर सकते हो और online mode से भी कर सकते हो। बाई कैश जो है वह यहाँ पे देख सकते हैं एसबीआई के जो है ई चालान के थ्रू आप लोग कीजिएगा। अगर आप ऑनलाइन जो है फ़ी पेमेंट करना चाहते हैं तो डेबिट कार्ड, credit card या जो है net banking के थ्रू आप लोग इसे जो है फ़ी पेमेंट कर सकते हो। ये चीज़ भी आप लोग ध्यान रख लीजिएगा। अब दोस्तों यहाँ पे इसकी सिलेबस के बारे में बात करें तो तीनों पोस्ट के लिए जो Indian air force, Indian navy और इंडियन आर्मी के लिए, उन सभी के लिए सिलेबस जो है एक जैसी है। तो मैं आपको पूरी जानकारी दे दूं, जो आपका सब्जेक्ट में रहेगा, दो सब्जेक्ट यहाँ पे दिया गया है, एक मैथमेटिक्स रहेगा, एक जनरल एप्टीट्यूड रहेगा टेस्ट, ठीक है, इसका होगा। तो जन जो आपका मैथमेटिक्स है वह कोड वन में आएगा, ठीक है। ये इसके लिए जो है आपको 300 नंबर के यहाँ पे एग्ज़ाम होंगे जो ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे और अढ़ाई घंटे का आपको यहाँ पे समय दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जनरल एबिलिटी टेस्ट जो होगी वह कोड सेकेंड में होगी और इसके लिए भी आपको अढ़ाई घंटे का समय दिया जाएगा। और नंबर ऑफ जो है यहाँ पे मार्क्स बतावे आपको, मिनिमम जो है मैक्सिमम मार्क्स जो मार्क्स जो आपकी होगी और 600 की होगी। टोटल अगर जोड़े तो ये जो है वह 900 यहाँ पे आती है, 900 की आपकी एग्ज़ाम होने वाली है, ठीक है। जो आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा वो आ, उसके बाद अगर बात करें एसएसबी टेस्ट या इंटरव्यू की, तो इसके लिए आपको जो है 900 मार्क्स का जो है इंटरव्यू देना पड़ेगा। ये चीज़ आप लोग ध्यान रख लीजिएगा। और दोस्तों जितने भी ये सभी क्वेश्चन होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे। और पहला जो है वह बुक टेस्ट बुकलेट नंबर जो होगा यहाँ पे ध्यान रखिएगा, उसमें जो आपका मैथमेटिक्स लिखा रहेगा और सेकंड जो बी पार्ट होगा, ठीक है, पार्ट बी, उसमें आपका जो है जनरल एबिलिटी टेस्ट जो हैगा वो दिया रहेगा। ये सभी जो है जो आपका लैंग्वेज होगा वह केवल और केवल इंग्लिश में ही आपका ये पेपर होगा। ये चीज़ भी ध्यान रख लीजिए। जो कैंडिडेट हिंदी मीडियम से होंगे उनके लिए ये खास जो है जानकारी है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। उसके बाद जो है यहाँ पे बी में सिलेबस ऑफ द एग्जामिनेशन की देखिए, पेपर वन मैथमेटिक्स की जो आपका है तो मैक्सिमम जो 300 नंबर की है, तो इसमें कुछ डिटेल में दिया गया कि कौन कौन से जो है टॉपिक से यहाँ पे आपके जो क्वेश्चन रहेंगे उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है। पेपर सेकेंड जो आपकी होगी जनरल एबिलिटी टेस्ट, ठीक है, कोड नंबर जो है यहाँ पे सेकेंड, जिसकी मैक्सिमम जो है नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे 600 है। आ, उसमें पार्ट वन में इंग्लिश होगी जो कि 200 नंबर की होगी। उसके बाद जनरल जो नॉलेज होगी 400 नंबर की। उसी में जो है अगर देखा जाए जनरल नॉलेज में तो आपकी फिजिक्स, केमिस्ट्री, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जनरल जो है साइंस इसमें होंगे, उसके बाद हिस्टोरी, उसके बाद यहाँ पे जो है और भी सारे जो है इसके पार्ट्स होंगे, ज्योग्राफी और भी सारे हैं जैसे करेंट इवेंट्स, ये सभी जो है आपकी जनरल नॉलेज में 400 नंबर वाले में पूछे जाएंगे, ठीक है। उसी तरह देख सकते हैं मैंने आपको सभी जानकारी दे दिए हैं दोस्तों। और अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव हो इस वैकेंसी के रिगार्डिंग तो आप जो है कमेंट कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में, या आप जो है इसकी Official notification अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो आप Telegram Group में ज्वाइन हो जाइए, आपको वहाँ पे पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाएगा, या आप हमारे जो है Instagram ID पे हमसे जो है मैसेज के थ्रू भी बात कर सकते हैं। दोस्तों तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते फिर अगली वीडियो में।